नमस्कार दोस्तों इंटैमी अपका स्वागत है मैं हूं आपके साथ विशाल बजाज समाच के लोगों से सीथी बात कर देए हैं आज के समय में संद्डोक्टर गुर्मीत रामजाहीम सिंहिंग इंसाहजी की समाच को कितनी जूरत है डिरेक्ट करते हैं सीधी बाद, नमस्कार सर, आपका नाम सर, मेरी तरफ से नमस्कार, क्या नाम है आपका, परवीन कुमार, परफेशन क्या आपका, मैं आईटी का मेरा बिजनेस है खुद का, और मैं शाबाद कुछ एतरा से बिलोंग करता हूँ, हरियाना से, क्या कहना चाहेंगे आप बाबा राम रहीम जी के बारे में, कुछ भी बोलना सूरज को दिया दिखाने के बराबर है, अरे उनके जैसा संत, जिसने लाकों करोडों नोजवानों की जिंदगी बदल दी, हम जैसे नोजवानों की, आप देख सकते हो, देख रहे हो कितनी संगत आ रही है आज बाबा जी बेशक शारीरिक रूप से डेरे में नहीं है लेकिन ये संगत अभी भी जानती है लोग सब जानते हैं ये पड़े लिखे हैं वैलू एजुकेटेड हैं डॉक्टर हैं इंजीनियर हैं नोकरी पेशे वाले भी हैं बिजनसमें भी हैं सब को पता है कि बाबा राम रहीम जी सच हैं सच थे और सच ही रहेंगे किस तरह से उन्होंने लोगों की जिंदगें बदली क्या क्या कादे किये हैं कि लोग आज भी उनको फोलो कर दे हैं सबसे पहले तो मैं यही बताना चाहूंगा कि बाबा राम रहीम जी ने आज तक एक भी इनसान से किसी भी रूप से दान, चंदा, चड़ावा कोई पैसा नहीं लिया और ना वो लेते हैं ठीके जी, उन्होंने हमें एक ही शिक्षा दी कि जब भगवान नहीं लेते तो हम क्यों ले अगर आप देना चाहते हो तो अपने समाज के लोगों की, पशू परिंदों की, पेड़ पोधों की सेवा करो समाज को आप जो देना चाहते हो वो ही हमारे को सच्चा दान लगेगा अगर आप समाज को सेवा के रूप में दे रहे हो और हमें तो इतना कुछ सिखाया है बाबा राम रहीम जी ने देखो मैं इतना कहूंगा कि कुछ लोग हमें समाज में मिलते हैं वो बाबा राम रहीम जी को मानते भी नहीं लेकिन जब उनकी शिक्षाओं को सुनते हैं, देखते हैं समाज में उनके दुवारा किये कारी है जैसे गरीब लोगों को मकान बना के देते हैं आप ये देखों उनके कहने पे एक दम से पंदरा सो नोजवान ये कह देते हैं कि हम वेश्या से शादी करने के लिए त्यार हैं शायद देश का राश्टर पती परधान मंतरी भी कहें शायद एक नोजवान भी ना आए लेकिन उनकी एक आवाज बे पंदरा सो नोजवान खड़े हो जाते हैं तो इससे बड़ी बात तो शायद कोई समझी नहीं सकता कि वो क्या हसती हैं लेकिन समाज के कुछ गुंडा तत्व लोग जिने नशा माफिया कहलो या राजरीतिक शड़ेंतर वाले लोग कहलो वो ये सोच रहे हैं कि हमने बाबा रामरहीम को जेल में डाल दिया है और हम उनको उनके मिशन से हटा देंगे अरे वो बाबा रामरहीम को आपने जेल में डाल दिया उनके करोडों बच्चे जो उनका रूप हैं वो दिन रात लगे हुए हैं समाज को भलाई के लिए बदलने के लिए बुराईयों को हटाने के लिए नशों को रोकने के लिए हर तरीके से बुराई को रोकने के लिए आप एक भी छोटे से बच्चे से जो राम रहीम जी का शिश्या है नहीं है जो उनको मानता है पूछ के देखो तो सही क्या वो बुराई को पनपने के लिए सिर उठाने के लिए रोकने के लिए किस तरीके से मदद करने को गरीबों की मदद करने के लिए तियार है अब आप देखते हो कि मीडिया वाले दिन रात दिखाते हैं बाबा जी ये है बाबा जी वो है पता नहीं क्या क्या गंदगी दिखाई लेकिन आज भी एक बच्चा भी नहीं तूटा क्यों नहीं टूटा क्योंकि बाबा जी सच है क्या वासकता है किस तरह का विवार था बाबा जी का जो लोग वहां आते थे अरे विवार की तो आप बात ही नहीं कर सकते आप ये देखो कि एक छोटा सा बच्चा और एक 80 साल का बुड़ा ठीके जी सबके साथ गुरुजी बात चीत करते थे सबके साथ रूबरू होके भी बात करते थे जी के अलावा तो गुरुजी शबदी कोई यूजी नहीं करते थे किसी से भी बात करते हैं और आज उनके उपर इतने बड़े बड़े लांचन लगा रहे शर्म करो डूब मरो जिन्हों नभी ये काम किया है उनकी आने वाली पीडियां आने वाला समाज थूकेगा उनके मूपे हम आज भी कहते हैं माफी मांग लो अब भी बच जाओगे लेकिन जब उसकी बेवाद लाठी पड़ेगी तुमारे पास रोने के चिलाने के सिवा हैं सिस्मार गोरो यह अंkal आऐ ये शराब पीते हैं ठीक है जी ले शराब पीनि छोड़ को खेंडर बनाने वाले हैं वेशवरिति करवाने वाले हैं नशा बेच बेचने वाले हैं उनका तो नुक्सान हो रहा है ना, वो लोग बाबा जी को फूल थोड़ा ना देंगे, वो तो साजी से ही रचेंगे, लेकिन साजी से क्या करेंगी, कुछ देर तक सच को दबाएंगी, लेकिन बाबा राम रहीम जी ऐसे सच के सूरज हैं, जो बुराई के बादल को सो नहीं, हजार नहीं, लाख परसेंट फाड के बाहर निकल के जरूर आएंगे, जरूर आएंगे और जरूर ही आएंगे, ये मैं अकेला नहीं कहता, ये सारी साथ संगत, सारी दुनिया को पता है, सच का सूरज जरूर आएगा, मेरा सतगुर जरूर आएगा. क्या लगता है संतों की इस वक्त समाज को जोत है अरे संतों के बिना तो ये समाज धरातल में जा रहा है भाई आप देखो ये सिर्शा शहर जिसमें नशे को पनपने नहीं दिया जाता था आप अख़बार उठा के देख लो हर रोज डेली का कोई भी पेपर उठा के देख लो सिर्शा की खबर होती है नशे के इंजेक्शन से मर गया चिट्टे से मर गया बुक्की खा के मर गया तमाक्खु से मर गया क्यों क्यों कि आज संतों के उपर लांचन लगा के उनको रोका जा रहा है अगर इसी तरीके से संतों का विरोध हुआ वो दिन दूर नहीं जब हमारा समाज रस्ताल में चला जाएगा अगर समाज को बचाना है तो बाबा राम रहीम को लाना है और वो जरूर आएंगे उन्हें कोई नहीं रोक सकता अंत में आप हमारे माध्यम से सरकार से क्या अपील करना चाहेंगे सर हम तो सरकार से यही अपील करते हैं अभी भी समय है संभल जाओ, मान जाओ बाबा राम रहीम के सच को जानो, पहचानो मोदी जी आप तो देश के परधान मंत्री हो आपको तो गुरु जी ने कहा था कि आप सचे व्यक्ति हो कम से कम आप तो समझो हम चाहते कि पूरी सच्चाई से जाच की जाए और जो भी दोशी व्यक्ति हैं उनको सामने लेके आए जाए और गुरु जी को बाहिजत बरी किया जाए जी सर आपका बहुत बहुत धन्या तो आप